Microsoft Excel की आज की वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं टोटल इनकम और टोटल एक्सपेंस शीट के बारे में और इसका टोटल profit या टोटल Loss के बारे में। हमने ये शीट बनाए हैं, यहाँ पे हम एंट्री करते हैं तो इनकम शीट ऑटोमेटिकली मेंटेन होता है। जिस तरह हम वहाँ एंट्री करते हैं तो सबमिट के बटन से यहाँ पे हमारा शीट ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाता है। इसी तरह एक्सपेंस की एंट्री जब करते हैं तो ये वाला शीट ऑटोमेटिकली अपडेट होता था और दोनों का कंप्लीट रिपोर्ट हम रिपोर्ट शीट में यहाँ मेंटेन करते थे, फिर यहाँ से हम डैशबोर्ड में दिखाते थे। आज हमने एक ऐसा डैशबोर्ड डिज़ाइन करना है, एक ऐसा शीट जिसमें हम मंथली बेसिस में भी कैलकुलेशन कर सकते हैं और डेली बेसिस पे भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। ये एक हमारे सब्सक्राइबर का डिमांड है जो कि हमेशा हमारे साथ हर स्टेप को फॉलो करते हैं। तो इसके लिए एक डैशबोर्ड या शीट डिज़ाइन करते हैं। सीरियल नंबर, डेट, इनकम और अमाउंट इसका टाइटल होगा। एक लाइन छोड़ के इसी टाइटल को हमने कॉपी करना है, एक कॉलम छोड़ के यहाँ पे पेस्ट करना है। इनकम की जगह पे यहाँ पे एक्सपेंस रखेंगे तो एक साइड पे हमारा इनकम वाला रिकॉर्ड मेंटेन होगा और दूसरी साइड पे एक्सपेंस का। पहला स्टेप लेना है हमने सीरियल नंबर से। यहाँ पे हम वन लिखते हैं और जाते हैं फिल ऑप्शन पे। फिल ऑप्शन पे जाने के बाद सीरीज़ पे क्लिक करना है और यहाँ वन ऑलरेडी लिखा हुआ है, थर्टी वन हमारा जनवरी का महीना है और कॉलम सेलेक्ट करके ओके करना है। तो एक महीने का पूरा सीरियल नंबर यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ गए हैं। इसको सेंटर अलाइन करते हैं और इसी तरह टाइटल को हमने दोबारा अलग से सेलेक्ट करके फ़ॉन्ट साइज़ रखेंगे फोर्टीन और लेफ्ट अलाइन करेंगे। अब हमने अलग अलग से बोल्ड भी किया, कंट्रोल बी से या बी से भी कर सकते हैं। अब इसी पूरी टेबल को हमने पूरे महीने का सेलेक्ट करना है, शिफ्ट कंट्रोल डाउन एरो और कीबोर्ड से कंट्रोल टी प्रेस करके ओके करना है। यहाँ से डिज़ाइन भी आप चेंज कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद है वही आप डिज़ाइन दे सकते हैं। अगर आप चाहें कि इसके बॉर्डर लाइन ब्लैक हो तो ब्लैक भी रख सकते हैं। इसी तरह दूसरा एक्सपेंस वाला जो पार्ट है इसको भी हमने क्या करना है, पूरा यहाँ पे पहले वन लिख के सीरियल नंबर क्रिएट करते हैं और यहाँ फिल पे जाके सीरीज़ पे क्लिक करना है और यहाँ कॉलम सेलेक्ट करके थर्टी वन लिखना है, ओके करना है। यहाँ पे भी पूरे महीने के लिए टेबल क्रिएट हो जाएगा।
अब शिफ्ट कंट्रोल डाउन एरो और कंट्रोल टी प्रेस करना है या नीचे के ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ से टेबल सेलेक्ट करना है। यहाँ से भी हम टेबल को सेलेक्ट कर सकते हैं और ऊपर डिज़ाइन भी चूज़ कर सकते हैं। तो दो डिफरेंट डिज़ाइन में हमने ये टेबल डिज़ाइन किए। सीरियल नंबर वाले कॉलम को सेलेक्ट करके दोनों, इसका साइज़ थोड़ा सा मैनेज करना था, हो गया। अब एक और शीट ऐड किया, यहाँ पे हमने रिपोर्ट बनाना है, इनकम, एक्सपेंस, टोटल profit और टोटल Loss. अगर आपने यहाँ पे रिपोर्ट डेट वाइज बनानी है या मंथली वाइज, तो उसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में वैल्यू दे देता हूँ, वो फार्मूला आप यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे उस फार्मूले के थ्रू आपने क्या करना है, यहाँ पे टेबल क्रिएट करना होगा। अदरवाइज़ इस टेबल की ज़रूरत नहीं है, इस टेबल को फिर हम डिलीट करते हैं। ये उस फार्मूले के लिए मैंने यहाँ पे टेबल क्रिएट किया। कंट्रोल टी प्रेस करके ये टेबल की बॉर्डर लगाएं और इसका टाइटल अगर आपने थोड़ा सा मैनेज करना हो, वेट मैनेज करनी हो तो वो आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं, अदरवाइज़ बाद में इसको डिलीट करते हैं। ये टोटल फार्मूला के लिए है। यहाँ पे हम फार्मूला यूज़ करते हैं is equal to sum bracket start और टोटल इनकम वाला जो अमाउंट वाला कॉलम है पूरा सेलेक्ट करके इंटर करना है। ज़ीरो आया क्योंकि हमने एंट्री नहीं की। एक्सपेंस का भी is equal to sum bracket start, दूसरी शीट पे जाते हैं। यहाँ पे एक्सपेंस वाली शीट का अमाउंट वाला जो कॉलम है, एक्सपेंस के सामने अमाउंट वाला, ये पूरा सेलेक्ट करके एंटर करना है। तो यहाँ की टोटल एक्सपेंस वाली एंट्री यहाँ पे सम हो जाएगी। Is equal to if bracket start income greater than expense, अगर इनकम एक्सपेंस से ज़्यादा है कॉमा तो इनकम माइनस एक्सपेंस, तो इनकम से एक्सपेंस को माइनस किया जाए कॉमा ज़ीरो या ब्रैकेट क्लोज इंटर करते हैं तो पॉज आ जाता है, तो इसको दोबारा एडिट करके यहाँ पे कॉमा ज़ीरो ब्रैकेट क्लोज करते हैं। अगर कोई वैल्यू नहीं है तो ज़ीरो आ जाए, तो यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा। अभी हमने कैलकुलेशन किया नहीं है, एंट्री नहीं की। Is equal to if second condition bracket start expense greater than income, अगर एक्सपेंस इनकम से ज़्यादा है तो कॉमा एक्सपेंस माइनस इनकम, अगर एक्सपेंस माइनस इनकम करते हैं तो हमारे पास टोटल Loss पॉजिटिव वैल्यू में आ जाएगा, नेगेटिव वैल्यू में नहीं आएगा। बाद में इसको चेंज करते हैं। ये माइनस इनकम से मुराद है कि ये हमारे पास वैल्यू पॉजिटिव में आ जाएगी लेकिन Loss शो कर देगा।
हम कॉमा ज़ीरो लगाते हैं, बाद में इसको चेंज करा देता हूँ, माइनस किस तरह आता है। अभी आते हैं यहाँ पे कुछ एंट्री करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इधर डेट इंटर करता हूँ one one two thousand twenty three, salary ninety thousand, और यहाँ पे एक्सपेंस हमने कितना किया है, डेट लिखा, एक्सपेंस का reason, for example car purchase किया। अगर आप ऑफिस के एंट्री करते हैं तो आप अपना डिस्क्रिप्शन लिख दें, कार परचेज़ किया बारह लाख का। इधर आप देख सकते हैं यहाँ पे कैलकुलेशन हो रहा है हमारा कितना Loss हुआ, यानी हमने एक्सपेंस ज़्यादा किया है, Loss का मतलब एक्सपेंस ज़्यादा हो गया, इनकम हमारा कम आया था। तो आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक Loss एंड profit के लिए मैनेज कर सकते हैं आप। अब हमने क्या करना है, income minus income minus expense करते हैं तो हमारी वैल्यू जो है वो नेगेटिव में आ जाएगी, यानी नेगेटिव साइन आ जाएगा। ये देखिए, इसी तरह नेगेटिव पॉजिटिव वैल्यू आप बना सकते हैं। इसको सेंटर अलाइन करते हैं और मिडल अलाइन करते हैं। बाकी जाते हैं दोबारा अपनी शीट पे, यहाँ पे डेट को नीचे ड्रैग करते हैं, कुछ एंट्री मज़ीद करते हैं हम इनकम में, और यहाँ इनकम सोर्स ऑफ इनकम लिखते हैं, शॉप रेंट, और जितना आपका इनकम आ रहा है जहाँ से भी आ रहा है वो यहाँ पे लिखना है अमाउंट। और दूसरा हम लिखते हैं ट्रांसपोर्ट इनकम, ट्रांसपोर्ट से जितना आपका इनकम आ रहा है यहाँ पे लिख दें। अगर आपका क्लाइंट से इनकम आ रहा है तो आप क्लाइंट वाइज यहाँ इनकम लिख सकते हैं। आ, कोई भी कैटेगरी हो सकती है, आप अपना कैटेगरी ख़ुद यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं, अलग अलग लिखना है या एक जगह पे लिखना है। मैं सिंगल डेट में एक एंट्री करता हूँ, तो आप दो भी कर सकते हैं, एक डेट में तीन भी कर सकते हैं। और यहाँ पे एक और एंट्री करते हैं, ऑफिस रेंट। अगर आपने किसी ऑफिस को या घर को रेंट भी दिए हैं उसका इनकम यहाँ पे लिखा। आप देखिए यहाँ पे हमारा इनकम टोटल कैलकुलेट हो रहा है, टोटल इनकम आ रहा है। तो इसी तरह हमने डेट यहाँ पे भी ड्रैग करना है, नीचे तक शिफ्ट कंट्रोल थ्री प्रेस किया तो ये फॉर्मेट डेट में चेंज हो गया। और ये डेट को हम जनवरी में करते हैं, यानी टू पहला वन एंड टू। यहाँ पे हम एक्सपेंस का एक और कैटेगरी चूज़ कर देते हैं, फॉर एग्जांपल स्कूल फीस, ये भी हमारा एक्सपेंस है। और यहाँ अमाउंट लिखेंगे, आप अपने कैटेगरी खुद लेके, मैं सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूँ। जिस तरह ट्यूशन फीस भी हो सकता है एक डेट में ट्यूशन फीस, या डिफरेंट डेट में जिस दिन में आप एक्सपेंस करते हैं वही डेट आप यहाँ पे इंटर करते जाएं और अमाउंट भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं।
यहाँ दो तरीक़ों से कैलकुलेशन होती है, एक डायरेक्ट सम के थ्रू और दूसरा डेट वाइज। अगर आपको डेट वाइज फार्मूला चाहिए उसका मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो लिंक दे देता हूँ, वो आप देख सकते हैं, वो और भी बेहतर है। लेकिन यहाँ कंफ्यूजन से बचने के लिए मैंने शॉर्टकट यूज़ किया है। ये इंतहाई आसान तरीका है। इस तरीके के मुताबिक आप आसानी के साथ अपना शीट खुद क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे एक्सपेंस की एंट्री कुछ टाइप किए ताकि हम अपना कैलकुलेशन देख सकें। जाते हैं रिपोर्ट शीट में, यहाँ पे टोटल Loss ज़ीरो है और तीन लाख नब्बे हज़ार टोटल profit है और चौबीस लाख पच्चीस हज़ार एक्सपेंस है। पहले हमें Loss शो कर रहा था, अभी Loss नहीं है, profit शो कर रहा है। यहाँ पे हम डैशबोर्ड के लिए एरिया सेलेक्ट करके और थीम कलर से इस कोई कलर यहाँ पे डालेंगे और इसका थोड़ा साइज़ भी ज़्यादा रखना है। अब हम दूसरी शीट पे जाते हैं। यहाँ से हमने करना है इन आइकन को कॉपी करना है। ये आइकन आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं या अगर आपके सिस्टम में मौजूद है आप लगा सकते हैं, अदरवाइज़ ज़रूरत नहीं है। तो जाते हैं अपनी न्यू शीट में, यहाँ पे पेस्ट करते हैं। इसको जल्दी जल्दी में थोड़ा सा सेटिंग करके और यहाँ पे एंट्री लानी है। फिर सबको सेलेक्ट किया, साइज़ थोड़ा सा इंक्रीज़ करना है और फिर सबको सेलेक्ट करके एक दूसरे से थोड़ा सा डिस्टेंस पर रखेंगे। जिन आइकन को आपने मूव करना है उसको कंट्रोल पकड़ के सेलेक्ट करना है, फिर आप लेफ्ट राइट मूव कर सकते हैं एरो की से। तो ये डैशबोर्ड आपका रेडी हो गया। अब इंसर्ट टैब पे क्लिक करना है, इलस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, शेप पे क्लिक करके यहाँ से टेक्स्ट बॉक्स को इंसर्ट करना है और यहाँ पे ड्रॉ करना है। और शेप फॉर्मेट पे जाके shape colour no fill, shape outline no outline, text box को सेलेक्ट करना है और फार्मूला बार पे इक्वल टू लिखना है। दूसरी शीट पे जाना है, इनकम वाली सेल को सेलेक्ट करना है और एंटर करना है। एंटर करने के बाद ये मैसेज आया, this formula is missing, arrange reference और डिफरेंट नेम। ओके, ये टेबल की वजह से ये मसला आ रहे हैं। हमने उधर टेबल क्रिएट किया था तो हमने इसको सिंपल करना है, सिंपल डेटा मतलब बगैर टेबल के कंट्रोल टी के साथ हमने टेबल क्रिएट किया था, उसको हमने ख़त्म करना है सिंपल डेटा से। फिर हम किसी भी शेप या टेक्स्ट बॉक्स के अंदर हम वैल्यू लेके आ सकते हैं। तो हम पहले इसको यहाँ पे कॉपी करना है टेक्स्ट बॉक्स को और इसको कन्वर्ट किया, यानी सिंपल एंट्री किया हमने। अब is equal to का साइन इनकम वाला सेल सेलेक्ट किया, इंटर किया, इधर वैल्यू आ गई है। पहले टेबल की वजह से नहीं आ रहा था। दोबारा दूसरे सेल को सेलेक्ट करके is equal to का साइन, दूसरी शीट में जाना है, एक्सपेंस वाला सेल सेलेक्ट करके इंटर किया तो दूसरी वैल्यू भी आ गई। इसी तरह तीसरा ऊपर से एड्रेस भी सिर्फ ये जो एड्रेस है E six D six F six सिर्फ ये चेंज करें फिर भी ये वैल्यू आ जाएगी। लेकिन आसानी के लिए is equal to का साइन पहले इसको काटना है, is equal to, फिर जाना है दूसरी शीट पे और यहाँ पे Loss वाला इंटर किया। Loss चूँकि हमारे पास ज़ीरो है इस वजह से ज़ीरो शो हो रहा है। कंट्रोल को होल्ड करके सारे टेक्स्ट बॉक्स को सेलेक्ट करना है और शेप फॉर्मेट पे क्लिक करना है और यहाँ से अलाइन मिडल करना है। तो ये सारे टेक्स्ट अलाइन मिडल हो गए। इसी तरह टोटल इनकम और एक्सपेंस को भी कंट्रोल होल्ड करके सबको सेलेक्ट करना है और फॉन्ट साइज़ इंक्रीज़ करना है। अब टेक्स्ट बॉक्स का साइज़ थोड़ा सा कम है, इसको भी आप ज़्यादा कर सकते हैं। जब तक सेलेक्ट है तो सबके ऊपर ये साइज़ इंक्रीज़ या डिक्रीज़ अप्लाई हो जाता है। अभी आप डैशबोर्ड में देख सकते हैं टोटल इनकम से हमारा टोटल एक्सपेंस कम है, यानी चौबीस लाख पच्चीस हज़ार है। हम एक एंट्री करते हैं एक्सपेंस के अंदर शॉप परचेज और यहाँ पे अमाउंट लिखते हैं। अभी देखते हैं चौबीस लाख पच्चीस हज़ार से ज़्यादा हो रहे हैं, नहीं बिल्कुल ये तो ज़्यादा नहीं हुआ, क्योंकि वहाँ पे हमने जब सम का फार्मूला अप्लाई किया है तो हमने नीचे सेल सेलेक्ट नहीं किया। तो इसके लिए क्या करना है, हमने रिपोर्ट वाले शीट पे जाना है, एक्सपेंस वाले सेल को एडिट करना है और फार्मूले को दोबारा अप्लाई करना है। सम ब्रेक स्टार्ट। अब जाना है अपने डैशबोर्ड पे। अब यहाँ पे हमने पूरा कॉलम सेलेक्ट करना है, एक्सपेंस वाला जो कॉलम है एंटर करना है। अब हमारा जो एक्सपेंस हमने उधर ऐड किया इधर जमा हो गया है, आप देख सकते हैं। अभी हमारा टोटल Loss ज़्यादा हो गया और profit ज़ीरो हो गया। एक और एंट्री करते हैं यहाँ पे three six two thousand twenty three, यहाँ पे हम लिखेंगे लैपटॉप परचेज। एक्सपेंस की अमाउंट है चौंसठ लाख पच्चीस हज़ार। अभी यहाँ पे हम अस्सी हज़ार मज़ीद ऐड करते हैं। एंटर करने के बाद हमारी एक्सपेंस वैल्यू चेंज हो जाएगी, तो चेंज हो गया। अभी दोबारा मैं इसको डिलीट करता हूँ, आप देख सकते हैं एक्सपेंस दोबारा चौंसठ लाख पच्चीस हज़ार और इधर टोटल Loss भी चेंज हो रहा है। दोबारा एंटर किया तो दोबारा चेंज हो रहा है। तो इसका मतलब है हमारा रिपोर्ट या डैशबोर्ड बिल्कुल डायनेमिक है।
नीचे जो ही हम एंट्री करते हैं तो ऊपर हमारा रिपोर्ट चेंज हो जाता है और डैशबोर्ड में शो हो रहा है। व्यू पे जाना है और ग्रिड लाइन से चेक हटाना है, फार्मूला से भी चेक हटाना है। तो हमारे पास एक सिंपल और डायनेमिक पेज या डैशबोर्ड रेडी हो गया। अब यहाँ पे आप फ्रीज पेन भी लगा सकते हैं, अगर आपकी एंट्री ज़्यादा है तो ज़रूरी है यहाँ पे फ्रीज पेन लगाएं। यहाँ पे मैं एक और एंट्री करता हूँ इनकम में one six two thousand twenty three और इनकम डिटेल या इन सोर्स ऑफ इनकम में हम लिखते हैं फॉर एग्जांपल सैलरी। तो यहाँ पे सैलरी सैलरी ऑलरेडी एक दफ़ा आ चुका है महीने में, तो दस सैलरी होती नहीं है। यहाँ पे ओवर टाइम लिखते हैं, फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ ओवर टाइम और ओवर टाइम का अमाउंट इधर लिखते हैं। तो अब हम देख सकते हैं अट्ठाईस लाख पंद्रह हज़ार से हमारा अमाउंट, इनकम का अमाउंट बढ़ जाएगा। इंटर करते हैं, अट्ठाईस लाख पचपन हज़ार हो गया। तो ये बिल्कुल एक डायनेमिक डैशबोर्ड हो गया जिसका आप डायरेक्ट रिपोर्ट भी चेक कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें, या अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमें सपोर्ट मिलती रहे और हम इसी तरह अच्छी अच्छी वीडियो क्रिएट करते रहें। आपके सपोर्ट के बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। आपके सपोर्ट की हमें हमेशा ज़रूरत है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।